हलो दोस्तो वह एमके नकडी में की यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है दोस्तो आज आपके लिए जो है मैं दिल्ली मेट्रों का बाठी रिप्लाई का जो जवाब है उसका एक वीडियो लेकर क्या हैEK है किएँ है यानि किम्यटे आपको detail के साथ में बताने वाले हूँ कि जो DMRC है उसने उन questions का क्या जवाब दिया है तो दोस्तो सब सब पहले मैं आपको वह जो questions है वो बता देता हूँ तो दोस्तो आप देख सकते हैं कि हमारे सामने यहाँ पर 4 questions है तो दोस्तो यह चारो यहां पर सबसे पहले दिखा देता हूं तो दोस्तों इसमें यहां पर दिया वाए the information short is available in the careers section on DMRC website दोस्तों यहां पर DMRC की website दिवी है wide notice number और दोस्तों यहां पर notice number दिया वाए और दोस्तों यह जो notice वो 1862000 को DMRC ने जारी किया था यहां पर DMRC ने इस पहले question का answer दिया है कि जो CRA की जो post है उसे रद करने का जो notice है उन्होंने 1862000 को जारी कर दिया था जिससे आप DMRC की जो official site है उस पर जाकर के उसका career का section है उसमें जाकर के देख सकते है तो दोस्तों इसका मतलब है कि जो DMRC है उसने CRA की भरती को जो है बिल्कुल भी रद कर दिया है यानि कि दोस्तों अब उस पर जो है उसका result आना बिल्कुल यानि कि नय के बराबर है यानि कि उस post को यहां पर बिल्कुल ही समाप्त कर दिया है लेकिन दोस्तो अब इसका जो दूसरा question है वो मैं आपको यहाँ पर बता दिता हूँ तो दोस्तो दूसरे question में मैंने यहाँ पर जो DMRC है उससे पूछा था When will DMRC refund the exam fees to CRA candidates? तो दोस्तो सबसे important question यही था मैंने इसमें पूछा था पढ़कर के बता देता हूँ तो दोस्तो यहाँ पर DMRC ने दिया है दूसरे में it was mentioned in the advertisement number DMRC 2019 यहने कि दोस्तो यहाँ पर इससे advertisement का जो number वो दियावा है 14.12.2019 को यह जारी हुआ था requirement fees included transaction processing charges once paid will not be refunded under any circumstance also DMRC had gone through the process of issue of admit card holding of CBT and incurred the full cost of the process यानि कि दोस्तो इस दूसरे question के जवाब में DMRC ने यहाँ पर बताया है कि इसका जो refund है वो बिलकुल भी नहीं करेगी DMRC यानि कि दोस्तो DMRC क्यों refund नहीं करेगी उसका reason बताया है क्योंकि DMRC ने यहाँ पर admit card जारी किये थे और CBT का जो exam है उसके processing से यहाँ पर गुजर चुका था यानि कि दोस्तों CRT का exam हो चुका था यानि कि इसमें काफी खर्चा भी आ चुका था यहाँ पर दिया वा है इसलिए दोस्तों यहाँ पर जो सारी परक्रिया हो गई थी केवल इसका जो result है वही बाकिय था जारी करने जा रही है और दोस्तों अगर जारी करती है तो दोस्तों चोते में मैंने पूछा कि DMRC had released the last direct requirement notification इनने 2019 यानि कि दोस्तों DMRC ने लास्ट जो शिदी भरती है वह 2019 में जारी की थी यानि कि दोस्तों काफी समय हो चुका है DMRC को requirement जारी की विए तो दोस्तों अब अगर 2022 में ने requirement जारी करने जा रही है तो दोस्तों क्या उसमें सभी के टेकरियों में जो है एज में छूट दी जाएगी तो दोस्तों इसका यहां पर DMRC ने एक ही जवाब दिया यानि कि दोस्तों दोस्तों यहां पर यह जवाब हो सकता है information short regarding future requirement is hypothetical in nature which does not fail within the definition of information under section तो दोस्तों यहां पर DMRC ने बताया है कि अगला requirement यानि कि सीधी भरती कब आएगी इसके बारे में DMRC नहीं बताय सकती क्योंकि यह एक तरशे कलपना है और दोस्तों यह DMRC का जो RTI का जो section उसके अंतरकत नहीं आता है लेकिन दोस्तों जो age relaxation का जो मैंने चोथे में पूचा था उसका जवाब यहाँ पर बिल्कुल भी नहीं है हो सकता है दोस्तों जो DMRC उसने पिछली बार भी हमें एक ही RTI के दो जवाब दिये थे तो दोस्तों उसकी तरह भी यहाँ पर जो है चोथे question के लिए अलक्से जो है वो यहाँ पर जवाब जारी करें और दोस्तों हो सकता है कि नहीं भी करें और दोस्तों नया requirement है उसके बारे में मैं हर RTI में DMRC पूछता हूँ लेकिन DMRC यहीं बताती है कि यह केवल और केवल hypothetical है यानि कि दोस्तों केवल कलपना है इसलिए इसके बारे में नहीं बता सकते है कि इसकी जो सीधी बरती है वो कब तक आएगी लेकिन DMRC से एक question का जो answer का जो जवाब है उसका इंतजार जरूर रहेगा क्योंकि दोस्तों उसमें मैंने यहाँ पर जो age relaxation है उसके बारे में पूछा था और अभी तक उसका यहाँ पर जो जवाब है वो clear DMRC नहीं दिया है तो दोस्तों यह DMRC ने RTI जो है मुझे reply कर दिया था और इसका जो वीडियो ह वह आज मैं आपके लिए सामने लेकर के आया हूँ तो दोस्तों उम्मीद है यह जो वीडियो वह आपको काफी पसंद आया होगा अगर दोस्तों वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को जएदा से जएदा like करना है share करना है साथ ही दोस्तों कर चैनल पर पहले बार आएं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बिलाइगन को दबाएं